हाय एवरीवन, मैं Deepak Sharma आप सब लोगों का स्वागत करता हूं। तो SSC थोड़ा तेज़ी से काम कर रहा है। अभी तो मैं जितनी भी वीडियोस देखता या सुनता आ रहा था, सब लोगों का यही कहना था कि मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए जो कॉल है या फाइनल रिजल्ट जो है वो फरवरी एंड में आएगा या पंद्रह फरवरी के बाद आएगा या पच्चीस फरवरी के बाद आएगा। देखो जी, तो हमारे सामने जो है यहाँ पे स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से sub inspector Delhi police CAPF examination 2023 के लिए यहाँ पे डिक्लेरेशन कर दिया गया है of the result of paper second, जहां पर स्टूडेंट्स को मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जा रहा है। फटाफट से देखते हैं नोटिफिकेशन में क्या-क्या देखने को मिला है। इन्होंने कहा है कि हम लोगों ने रिजल्ट डिक्लेयर किया है पीईटी और पीएसटी का, यानी फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट या फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट का सब इंस्पेक्टर दिल्ली पुलिस के लिए। इन्होंने बोला है कि ओवरऑल जो कैंडिडेट थे वो 8544 कैंडिडेट, जिसके अंदर मेल जो 7923, फीमेल 621 शॉर्टलिस्ट किए गए थे जो पेपर सेकंड में आने वाले थे। पेपर सेकंड जो हुआ है वो कंडक्ट किया गया था 8/1/2024 में, यहाँ पर पेपर सेकंड जो है वो कंडक्ट किया गया। उसके बाद अगर हम बात करें, इन्होंने कहा है कि, अ, जो सिर्फ उन कैंडिडेट का score you are thirty percent, O B S, O B S का O B C, E W S पच्चीस परसेंट और अदर कैटेगरी बीस परसेंट, अगर इससे ज़्यादा मिनिमम थ्रेशोल्ड से ज़्यादा है तो उनको शॉर्टलिस्ट किया गया मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए। एनसीसी वालों को यहाँ पर बोनस दिया गया। अब देखते हैं कट ऑफ क्या रही। फीमेल की अगर बात करें तो 568 टोटल कैंडिडेट्स को चुना गया, जिसके अंदर कट ऑफ अगर हम देखें एससी के लिए 213 है, एसटी के लिए 235 है, ओबीसी के लिए जो है दो सौ सैंतालीस, ईडब्ल्यूएस के दो सौ पैंसठ और यूआर के लिए 309। आप कट ऑफ देख सकते हैं। और वही अगर हम बात करें मेल कैंडिडेट्स के लिए टोटल जो कैंडिडेट चुने गए हैं 6478 और कैटेगरी वाइज जो है एससी के लिए 160, एसटी के लिए 165, ईएसएम के लिए 133, ओबीएस के लिए 214, ईडब्ल्यूएस के लिए 217 और यूआर के लिए 294 जो है एक, अ, कट ऑफ जो है ना दिए। पेपर वन पेपर टू की कट ऑफ है। अब जिन कैंडिडेट्स का नाम यहाँ पर आएगा उन कैंडिडेट्स को मेडिकल के लिए एग्जामिनेशन के लिए इंटीमेट कर दिया जाएगा, आने वाले समय में वेबसाइट पर पता चल जाएगा। वही इन्होंने ये भी कहा है कि इनमें से कुछ 60 कैंडिडेट को विद होल्ड रखा गया, रोका गया ड्यू टू सर्टेन रीजन, जिनका नाम जो है, ठीक है, जिनका नाम जो है लिस्ट 3 में देखने को मिलेगा। इन्होंने ये भी कहा है कि फाइनल आंसर की और जो मार्क्स होगा क्वालिफाइड और नॉन क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के, वो वेबसाइट पर बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। अब SSC अपनी तरफ से हर चीज़ें जो है थोड़ा स्पीडली कर रहा है, बस SSC से थोड़ा सा ये है कि सिलेक्शन पोस्ट है, इसका नोटिफिकेशन भी हमें देखने को जल्दी से मिल जाए तो फटाफट से लोग फिल करने लगे। और जो इस बार बच्चे cpo में सिलेक्ट नहीं हुए हैं, दिल छोटा ना करो, क्योंकि तुम्हारा cpo का एग्जाम कुछ ही समय में आने वाला है, एकदम परेशान नहीं होना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा है जब आपका cpo का एग्जामिनेशन जो है आने वाला है। आ, तो अपनी तैयारी में लगे रहें। जो इस बार नहीं कर पाए हैं और जो इस बार कर पाए हैं, सब पहली बात तो उन सबको कॉन्ग्रेचुलेशन, मेडिकल के लिए आप तैयार करें। और जो लोग नहीं कर पाए हैं एकदम टेंशन फ्री हो जाओ, क्योंकि SSC के हिसाब से नोटिफिकेशन इस महीने जो है cpo का निकलना चाहिए। तो वेट करते हैं कि फटाफट से SSC जो है नोटिफिकेशन जारी करें, क्या-क्या चीज़ें हैं, कुछ चेंज है तो भी पता चले। और जो लोग तैयार कर रहे हैं एकदम जान लगा दो, चाहे वो सिलेक्शन पोस्ट हो, एग्जामिनेशन डेट हमको पता है, cpo के एग्जामिनेशन डेट पता है, तो हमें एग्जाम्स की एग्जामिनेशन डेट तो पता ही है ना, तो उन सब एग्जामिनेशन को देखते हुए आप लोग जो है पूरी जान लगा दें, ठीक है। इसके साथ साथ बहुत सारे बच्चे ऐसे भी जो SSC के साथ साथ रेलवे की तैयारी भी कर रहे हैं, तो रेलवे की तैयारी करने वाले सभी बच्चे एक चीज़ ध्यान रख लें कि पूरे साल आपके एग्जाम है, तो अगर इस एग्जाम में अगर बाई चांस नहीं हो पाया है तो मेक श्योर कि आने वाले जितने भी एग्जाम हैं, अगर आप SSC के दे रहे हो, रेलवे के दे रहे हो, जो भी एग्जाम आने वाले हैं उन सब एग्जाम में बेहतरीन ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करें ताकि आपका सिलेक्शन इस साल हो जाए। तो इसी सिलेक्शन को बहुत ज़बरदस्त बनाने के लिए 18 फरवरी को 11 बजे एक स्कॉलरशिप टेस्ट है जो आप सभी लोग दे सकते हैं, ठीक है। स्कॉलरशिप टेस्ट में जो बहुत बेहतरीन परफॉर्म करेगा उसको मिलेगा 100% स्कॉलरशिप, और बहुत सारे लोगों में से कुछ 20 लोगों को चुना जाएगा जिनको, अ, गिफ्ट वाउचर मिलेगा, तो उसका भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं, ठीक है। बाकी SSC थोड़ा इसी तरीके से काम करे, बेहतरीन तरीके से काम करे तो मज़ा ही आ जाए, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करता हूँ आपको जितनी भी जानकारी है वो अच्छे समझ में आ गई होगी। बस अब मेडिकल के लिए वेट करते हैं कि मेडिकल जब भी होगा तो हमको थोड़ा डेट पता चल जाएगा कि मेडिकल का डेट और जो मार्क्स, अ, फाइनल लिस्ट में है, जो क्वालिफाई किया और जो क्वालिफाई नहीं कर पाए उन सबके मार्क्स पता चल जाएंगे। और कोशिश करिए, cpo प्री बहुत नज़दीक है, तो अपनी तैयारी को थोड़ा अच्छे से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ करें और इसी तैयारी को मैं बेहतरीन बनाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। जी ए जी एस की डेली 8 बजे इसी चैनल पर मैं क्लास लेता हूँ, तो वो क्लास आप ज़रूर करें। साइंस की क्लास लेता हूँ तो एकदम जान लगा देते हैं इस बार, ताकि अगर किसी कारणवश मैं पिछली बार cpo नहीं क्वालिफाई कर पाया था तो इस बार मैं cpo को ज़रूर फोड़ूंगा। और जिन लोगों का मेडिकल है, चीज़ों को थोड़ा देखें, मेडिकल में क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, कैसे, उन पर थोड़ा ध्यान दें और तैयार हो जाएं। और बाकी सब लोग लगे रहें तैयारी में। ये साल आपका सबसे बेहतरीन साल होने वाला है। Bye bye.